Jai Sai Ram everyone, welcome to मेरे साई। आशा करती हूँ साई कृपा से आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे। एक बहुत कॉमन सा सवाल जो अक्सर साई devotees से सुनने को मिलता है वो ये है कि बाबा मेरी क्यों नहीं सुनते? मैं इतनी प्रार्थना कर रही हूँ फिर भी मेरे प्रार्थनाओं का उत्तर बाबा क्यों नहीं दे रहे हैं? ये सवाल मैंने बहुत बार कमेंट सेक्शन में पढ़ा है, काफ़ी बार आ, मुझे मैसेज करके या कॉल करके भी पूछते हैं कि बाबा सवाल का जवाब क्यों नहीं देते। वेल, देखिए, मेरी जितनी भी आ, समझ है उस हिसाब से मैं आप सभी को कह रही हूँ कि हम ना अपने अंदर कभी झांक कर देखते ही नहीं हैं। सवाल तो हमें खुद से करना चाहिए कि क्या हम साईं की सुनते हैं? क्या हम उनके कही हुई हर बातों का पालन करते हैं? देखिए, हम साईं से क्या मांग रहे हैं, किस भाव से मांग रहे हैं, ये भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है। साईं सच्चरित्र जी में ऐसे बहुत सारी कहानियां हैं, कहानी कहना गलत होगा, ऐसे बहुत सारे सत्य घटनाओं का वर्णन किया गया है जहां बाबा के भक्त बाबा के आदेश का पालन करते हैं और फलस्वरूप जीवन में बहुत उन्नति करते हैं। जैसे कि नासिक के श्री नारायण मोतीराम जानी, इनके बारे में आप सभी ने साईं सच्चरित्र जी में पढ़ा ही होगा। वे बाबा के बड़े भक्त थे, परम भक्त थे और वे बाबा के अन्य भक्त रामचंद्र वामन मोदक के अंडर में काम करते थे। तो एक बार जब नारायण मोतीराम जानी अपने माँ के साथ शिरडी गए बाबा के दर्शन के लिए, तो तब बाबा ने उनकी माँ से कहा था कि तुम्हारे बेटे को नौकरी छोड़ के बिजनेस करना चाहिए। और कुछ दिनों में ना बाबा का वचन सत्य निकला। नारायण जानी अपना नौकरी छोड़ते हैं और आनंद आश्रम चलाते हैं, ठीक है, शुरू करते हैं वो बिज़नेस। और कुछ ही दिन में देखा गया कि वो बिज़नेस बहुत अच्छा चल रहा है, वो तरक्की करने लगे। तो ये तरक्की कैसे हुआ? क्योंकि उन्होंने बाबा की, बाबा ने जो कहा था कि नौकरी छोड़ के तुम बिजनेस स्टार्ट करो, तो उन्होंने बाबा का बात माना था, ठीक है। एज अ रिजल्ट क्या हुआ? He was successful. Similarly एक और अध्याय है दामू अन्ना, ठीक है। दामू अन्ना का वो जो चैप्टर है ना कि दामू अन्ना रुई का बिजनेस करना चाहते थे, उन्हें लगा था उन्हें बहुत प्रॉफिट होगा, तो दामू अन्ना बाबा को चिट्ठी लिखते हैं। और जब चिट्ठी बाबा के पास आया, चिट्ठी पढ़े बगैर पहले बाबा बोलते हैं कि क्या दामू आकाश को छूना चाहता है, जो उसके पास है उसे उसी से संतुष्ट रहना चाहिए। फिर कहते हैं श्यामा तुम चिट्ठी पढ़ो। और फिर चिट्ठी पढ़ने के बाद श्यामा कहते बाबा आपको तो सभी पता है, फिर आप मुझे क्यों आ, कहते हो कि चिट्ठी पढ़ो। तो बाबा ने तब क्या कहा था श्यामा से? बाबा ने कहा था कि श्यामा मैं तो कुछ भी बोलता हूँ, मेरी कौन सुनता है। क्या कहा था बाबा ने? श्यामा मैं तो कुछ भी बोलता हूँ, मेरी कौन सुनता है।
तो सच में बाबा तो हमें हर वक्त बहुत कुछ बोल रहे हैं, संकेत दे रहे हैं, हमें हमारे सवालों का जवाब दे रहे हैं, ठीक है। तो क्या हम उनकी सुनते हैं? जो बाबा करने को कहते हैं क्या हम उसका अमल करते हैं, पालन करते हैं उनके आदेश का? नहीं करते। तो बैक टू द स्टोरी, हम देखते हैं कि बाबा ने दामू अन्ना को मना किया था कि रुई का सौदा मत करो, लॉस होगा। और हम देखते भी हैं कि रुई का जो बिजनेस था उसमें लॉस हुआ। फिर बाबा सॉरी दामू अन्ना ने अनाज का बिजनेस का भी सोचा था, ठीक है। वो फिर आते हैं बाबा के पास, पर बाबा ने स्ट्रिक्टली मना कर दिया था कि ये बिज़नेस मत करो, तुम्हें घाटा होने वाला है। देखने को ये मिलता है कि दामू अन्ना बाबा पहले निराश होते हैं कि उनका मुनाफा नहीं होगा, प्रॉफिट्स नहीं होगा जो वो सोच रहे थे, पर वो बाबा की बात मानते हैं। और जब वो पहले बाबा के बात मानते हैं तो वो देखते कि हाँ, बाबा ने जो कहा था कि बिज़नेस में लॉस होगा, लॉस हुआ, और उन्होंने बाबा की बात मानी तो इसलिए वो लॉस से बच गए, ठीक है। तो बात यह है कि साईं रोज़ किसी ना किसी माध्यम से सच्चरित्र हो जाए, चाहे साईं संदेश हो जाए, चाहे Instagram पोस्ट हो जाए, चाहे किसी ना किसी इंसान के थ्रू हो जाए, बाबा आपको संदेश देते हैं, आपको जवाब देते हैं, आपको हर वक्त बाबा रास्ता दिखाते हैं। पर क्या आप सुनते हैं, क्या हम सुनते हैं बाबा की? ये एक बड़ी क्वेश्चन है। ये सवाल हमें खुद से करना चाहिए कि क्या हम बाबा के दिखाए हुए रास्तों में चल रहे हैं? बाबा जो हमें करने को बोल रहे हैं, क्या हम वो फॉलो कर रहे हैं? देखिए, कभी-कभी ना हम सब अपने लाइफ से इतने निराश हो जाते हैं, या फिर जो भी प्रॉब्लम हम फेस करते हैं ना, उससे हम इतने निराश हो जाते हैं प्रॉब्लम्स की वजह से, और तभी हमें ना ऐसा लगने लगता है कि साईं क्यों चुप है, साईं क्यों संकेत नहीं दे रहे हैं, साईं हमारी सुन नहीं रहे हैं, साईं हमारी क्यों नहीं सुन रहे हैं। तभी हमारे दिमाग में ये सारे सवाल आते हैं। और तब हमें क्या करना चाहिए पता है? तब हमें सबूरी रखना चाहिए। श्रद्धा हम सब में है, हम सब में श्रद्धा है, पर जब बात आती है सबूरी रखने की, और वो भी ऐसे विपरीत समय में, आ, क्या बोलूँ, जब बहुत प्रॉब्लम है उस समय में सबू सबूरी रखना ना बहुत इम्पॉसिबल हो जाता है। तो हमें क्या करना चाहिए, उस समय में हमें सबूरी रखना है। जब हम सबूरी रखते हैं ना, तब एक एक करके हमें जवाब मिलता है। साईं, हम आप रियलाइज़ करेंगे कि तब आपको साईं जवाब दे रहे हैं। ओके, डिफ़िकल्ट सिचुएशन में जब हम प्रॉब्लम में होते हैं, तब हमारे मन में इतने सारे विचार चलते हैं, इतने सारे सवाल चलते हैं ना, कि अगर साईं हमें उस वक्त जवाब दे भी दे, मतलब दे भी रहे हैं ना, तो हम सुन नहीं पाते। हम कोशिश ही नहीं करते सुनने की कि बाबा क्या कह रहे हैं, क्योंकि हम बहुत अपने प्रॉब्लम में फोकस कर रहे हैं। प्रॉब्लम में फोकस करेंगे तो साईं आंसर कहाँ से दे रहे हैं, कैसे दे रहे हैं, उस पर हम कैसे फोकस करें, है ना। तो अगर हम अपना मन शांत रखते हैं, शांति से सोचते हैं, तो देखिएगा एहसास होगा कि साईं हमें जवाब दे रहे हैं। हम जो प्रार्थना कर रहे हैं, जिस मुश्किल के घड़ी में जो रास्ता हम साईं से मांग रहे हैं, साईं हमें वो रास्ता दिखा रहे हैं। वो रास्ता देखने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? अपना मन शांत रखना पड़ेगा, सबूरी रखनी पड़ेगी, ठीक है। देखिए, अगर हम में सब्र नहीं है ना, तो साईं हमसे क्या कह रहे हैं ये सुनने की क्षमता भी नहीं है हम में। ये बात समझना बहुत ज़रूरी है। तो रिक्वेस्ट यही करूँगी आप सभी से कि साईं को सवाल करने से पहले खुद को एक बार सवाल कीजिए कि क्या मैं साईं की सुनती हूँ, क्या मैं साईं को विश्वास करती हूँ, क्या मुझ में सबूरी है, क्या मैं साईं पे भरोसा कर रही हूँ। ये सब सवाल आप खुद को कीजिए। क्या साईं मेरी मदद करते हैं, क्या इससे पहले साईं मेरी मदद कर चुके हैं? ये सब सवाल ना पहले खुद को पूछिए, साईं से सवाल पूछने से पहले। देखिएगा जवाब मिल जाएगा, ठीक है। बस यही कहूँगी, बाबा अग, बाबा ने अगर एक बार आपका हाथ थाम लिया ना, बाबा वो हाथ कभी छोड़ नहीं देते। तो आपका विश्वास दृढ़ होना चाहिए, ठीक है। जय साई राम।